अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में lahore के तीन बड़े Mega Projects की करंट प्रोग्रेस आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। नंबर वन पे जो प्रोजेक्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो akbar chowk flyover है। akbar chowk flyover आपको पता होगा कि बेसिकली यहाँ पे एक तो फ्लाईओवर्स बने थे दो अकबर चौक पे, और दूसरा जो था सिग्नल फ्री कॉरिडोर बनना था, मौलाना शौकत अली रोड को सिग्नल फ्री कॉरिडोर बनाना था। तो टोटल दस इन्होंने यू टर्न्स प्लान किए थे और वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गए हुए हैं। अभी akbar chowk flyover की प्रोग्रेस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इससे पहले कि मैं बाकायदा आगाज़ करूँ वीडियो का, आपसे रिक्वेस्ट होती है चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें, वीडियो पसंद आई है तो लाइक किया करें, आगे शेयर किया करें इस कंटेंट को ताकि इसी तरह का कंटेंट सब तक पहुँचे। अभी आपके सामने ये वज़ीर आला पंजाब की भी मैं आपको दिखा रहा हूँ फुटेज जिसमें वो पहुँचे और उन्होंने प्रोग्रेस इसकी पता की। तो उनको ये बताया गया कि यू टर्न्स जो हैं वो सारे जो आइडेंटिफाई हुए थे दस, वो कंप्लीट हो गए हैं। जिन्ना हॉस्पिटल से लेकर ये पीको रोड तक जो दस यू टर्न्स थे उन पर काम कंप्लीट हो गया हुआ है। फ्लाईओवर की जहाँ तक हम बात करें तो फ्लाईओवर पे जो एक फ्लाईओवर है वहाँ पे गर्डर्स प्लेस हो गए हुए हैं। सेकंड जो फ्लाईओवर है वहाँ पे जो है अभी गर्डर्स प्लेस किए जा रहे हैं, और जहाँ पे गर्डर्स प्लेस हो गए हैं वहाँ डेक स्लैब की जो Carpeting है यानी कंक्रीटिंग है उसका काम हो रहा है, फिलिंग का, ठीक है। तो ये इसका स्टेटस था। आ, बाकी जो akbar chowk flyover है उसको बताया जा रहा है कि एक मंथ के अंदर अंदर कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो इंशाल्लाह जैसे ही वो कंप्लीट होगा मैं आपको उसका स्टेटस बताऊंगा। सेकंड नंबर पे जो हम प्रोजेक्ट डिस्कस करने जा रहे हैं वो बेदियाँ Bedian Road underpass का प्रोजेक्ट है। Bedian Road underpass की जो फुटेजेस हैं आप वो भी देख लें, डेवलपमेंट का जो आपको प्रोग्रेस है वो भी नज़र आ जाएगी। और इसके साथ साथ मैं आपको वैसे बता देता हूँ कि अभी काम क्या हो रहा है वहाँ पे। जो Bedian Road underpass है बेसिकली वहाँ पे जो गर्डर्स लॉन्चिंग की एक्टिविटी है वो इन प्रोग्रेस है। मैं आपको फेजेस बता देता हूँ इसके। जो Bedian Road underpass के जो टोटल फेजेस थे उसमें पहले इसका पाइल टेस्ट हुआ था। पाइल टेस्ट होने के बाद इसमें पाइल्स तैयार हुई थी, पाइल्स बनाई गई थी, ठीक है। उसके पाइल्स तैयार करने के बाद यानी कि जो रिटेनिंग वॉल्स हैं उनका काम किया गया था। रिटेनिंग वॉल्स बनाने के बाद एक्सकेवेशन हुई थी जो अंडरपास की है, जो अंडरपास की जो रास्ता है ना आने जाने का, उसकी एक्सकेवेशन शुरू हुई थी। एक्स एक्सकेवेशन के बाद अब जो गर्डर्स की लॉन्चिंग है वो शुरू हुई हुई है। गर्डर्स जैसे ही प्लेस हो जाएंगे तो उसके बाद जो उसके ऊपर डेक स्लैब की फिलिंग है यानी कंक्रीटिंग है, जो जो स्पैन्स बनेंगे उनकी फिलिंग होगी कंक्रीट की, उसके बाद फाइनल शेप हो बन जाएगी अंडरपास की, और फिर वहाँ पे जो आप कह लें Asphalt work है वो शुरू हो जाएगा। यानी आप ये कह लें ये तकरीबन एक महीने की एक्टिविटी है। एक महीने के बाद जो है ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा Bedian Road underpass का, और जनरल पब्लिक के लिए इसको खोल दिया जाएगा। यहाँ पे ट्रैफिक का जो बहुत इशू आता था, आपको पता है ये फ़ेज़ फाइव और फ़ेज़ सिक्स के दरमियान डिफेंस का जो डी एच ए का फ़ेज़ फाइव और फ़ेज़ सिक्स उसके दौरान जो ट्रैफिक चलती थी दरमियान टू एंड फ्रो जो मूवमेंट थी ट्रैफिक की, उसकी वजह से यहाँ बहुत पीक आवर्स में बहुत रश होता था। उसकी वजह से यहाँ आइडेंटिफाई किया किया था इस पॉइंट को। तो ये अंडरपास जो था ये काफ़ी अरसे से प्लान था, लेकिन काम इस पर बहरहाल अब शुरू हुआ और आपने देखा कि दिनों में ही हमें अच्छी प्रोग्रेस नज़र आई काम की। अच्छी काम की प्रोग्रेस की जो वजूहात हैं मैं आपको अक्सर बताता रहता हूँ, इस वीडियो अपनी डिफरेंट वीडियोस में बताता हूँ, इस वीडियो में भी आपको बता देता हूँ कि एक्चुअली फॉलो अप बढ़ाने से जो काम है उसकी प्रोग्रेस तेज़ हो रही है। हम देख रहे हैं कि जो हमारी गवर्नमेंट्स हैं वो प्रोजेक्ट की के ऊपर मौके पे पहुंच जाती हैं और जाके जब ब्रीफ्स लेती हैं, जब इन डायरेक्शंस इशू करती हैं, तो उसकी वजह से जो प्रोजेक्ट की पेस है वो ख़ातिर ख्वाह उसमें इजाफ़ा होता है, पेस बढ़ जाती है काम की और काम जो है वो यानी प्रोजेक्ट जो है वो टाइमली डिलीवर हो रहा होता है। तो ये वजूहात हैं। तो इसकी Bedian Road Underpass की मैंने सारी आपको फेजेस भी बता दिए, मैंने इसका आपको ओवरऑल अभी का जो स्टेटस है मैं वीडियोस में आपको नज़र भी आ रहा है और ओवरऑल आपको मैंने बता दिया है कि इसके क्या फेजेस होते हैं। अभी आ, जैसे ही इसकी जो अंडरपास की जो गर्डर्स हैं वो प्लेस हो जाएंगे, उसके फ़ौरन बाद उनकी जो फिलिंग है उसका काम शुरू होगा और फिलिंग के बाद इसकी Asphalt work यानी कि कारपेटिंग जो है अंडरपास के ऊपर की और अंडरपास के नीचे वाले पोर्शन की वो शुरू हो जाएगी। जो नीचे वाली रिटेनिंग वॉल्स हैं उनकी भी फिनिशिंग चल रही है, जो अंडरपास की रिटेनिंग वॉल्स हैं उनकी भी फिनिशिंग चल रही है। जैसे ही उसकी फिनिशिंग कंप्लीट होगी उसके फ़ौरन बाद जो है वहाँ पे जो रोड कारपेटिंग का काम है वो शुरू हो जाएगा। तो एक्सपेक्टेड एक मंथ के अंदर ये कंप्लीट होने वाला है। तो बहुत सारे लोग पूछते हैं, इसलिए मैं इसको ज़रा डिटेल में आपको बता रहा हूँ कि बेदिया रोड क्योंकि वहाँ पर ट्रैफिक का फ़्लो बहुत डिस्टर्ब हुआ हुआ है, अल्टरनेट जो प्लान्स हैं वो इतने अच्छे नहीं दिए गए लोगों को, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी सारी हर्डल फेस करनी पड़ रही है। ठीक है, तो इस वजह से ये आप कह लें कि लोगों को इंतज़ार है कि जल्द से जल्द ये कंप्लीट हो। इसके अलावा बेदिया रोड से जो भट्टा चौक की तरफ रोड जाती है वहाँ पे सीवरेज के जो पाइप हैं वो डाले गए हैं और अभी वहाँ पे दोबारा एक नई रोड तैयार हो जाएगी, जिसके बाद लोगों के लिए भट्टा चौक वाली जो ट्रैफिक है वो भी काफ़ी आसान हो जाएगी वहाँ पे मूवमेंट। तो तीसरे नंबर पे जिन जिस प्रोजेक्ट को डिस्कस करने जा रहा हूँ वो Shahdara flyover है। Shahdara flyover का मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, आप वो भी देख सकते हैं। एक दो दिन कल बल्कि मैंने अपलोड की थी जिसमें मैंने बताया था Asphalt work शुरू हो गया। तो Shahdara flyover पे बेसिकली Asphalt work जो है वो स्टार्ट हुआ हुआ है और अनकरीब Shahdara flyover, क्योंकि ये बहुत बड़ा एरिया है जहाँ से लोगों लोग ट्रैफिक बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो रही है, ठीक है, तो ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद रावी ब्रिज है, उस पर भी काम शुरू हो गया हुआ है, वो कंप्लीट हो जाएगा। तो ये ओवरऑल जो पोर्शन है ये सिग्नल फ्री हो जाएगा। मुझसे बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं यार आप इमामिया कॉलोनी फ्लाईओवर को भी बताएं, काला खताई रोड है उसका बता दें, इसके अलावा और प्रोजेक्ट्स हैं lahore के, घोड़ा चौक फ्लाईओवर है, ठीक है, उनके ऊपर भी वीडियो बनाएं, बंद रोड की जो है प्रोग्रेस वो भी बताएं। तो इंशाल्लाह आप परेशान ना हो सारे, मैं एक डेडिकेटेड जो वीडियो है वो बनाने वाला हूँ जो कि मज़ीद जो Mega Projects हैं उनकी आपको करंट स्टेटस बताएगी। यानी एस एल थ्री प्रोजेक्ट एक पता होगा आपको, रिंग रोड का एक सेक्शन है, वो उस पर भी काम हो रहा है, वो भी मैं आपको अपडेट दूंगा, उसकी एक कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा। थोड़ी वीडियो थोड़ी लंबी होगी, उसमें सारे आपको प्रोजेक्ट्स बताऊंगा, एस एल थ्री की करंट प्रोग्रेस बता दूंगा, एक्सपेक्टेड डेट ऑफ कंप्लीशन बता दूंगा, आपको बंद रोड प्रोजेक्ट है उसका बताऊंगा, आपको घोड़ा चौक फ्लाईओवर, खालिद भट्ट underpass, ठीक है। तो ये जितने बड़े Mega Projects हैं lahore के वो मैं कवर करता रहा हूँ, पहले भी कवर करता हूँ, अभी भी इंशाल्लाह मैं एक वीडियो बना के उसको आपको सारी डिटेल्स बता दूंगा। तो एक दो दिन के अंदर वो वीडियो भी आ जाएगी, आप वो लाजमी वॉच कीजिएगा। बाकी इसके अलावा जो आपको मैंने ए, तीन प्रोजेक्ट्स उनकी करंट प्रोग्रेस बता दी है। akbar chowk flyover का मैंने आपको बता दिया है कि वहाँ पे एक फ्लाईओवर जो है वो कंप्लीट हो गया है, उस पर जो कंप्लीट से मुराद है उस पर जो गर्डर्स की प्लेसमेंट है वो हो गई हुई है। सेकंड ब्रिज पे गर्डर्स की प्लेसमेंट चल रही है। जो कंप्लीट हो गया है, जिसकी गर्डर्स प्लेसमेंट कंप्लीट हुई है, उस पर डेक स्लैब की फिलिंग जो है, कंक्रीटिंग जो है, यानी फाइनल शेप देने के लिए वो चल रही है। दूसरा जो है उस पर गर्डर्स जब प्लेस हो जाएंगे तो उस पर भी ये काम शुरू हो जाएगा, यानी कि डेक स्लैब की फिलिंग शुरू होगी, फाइनली फिर उस पर Asphalt वर्क स्टार्ट होगा। तो ये एक महीने की एक्टिविटी हो जाएगा। बंद रोड का मैंने आपको बता दिया, सॉरी Bedian Road Underpass का मैंने आपको बता दिया। Bedian Road Underpass पे अब अब गर्डर्स प्लेस हो रहे हैं, उसके बाद गर्डर्स की जो डेक स्लैब फिलिंग है वो हो जाएगी और उसके बाद फिर फाइनली Asphalt वर्क शुरू हो जाएगा। तो ये सारे प्रोजेक्ट आपको मैंने लाइन वन बाय वन बताए हैं। उम्मीद है ये आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको ये डिटेल्स पसंद आई होंगी। पसंद आई हैं तो लाइक कीजिएगा मेरी वीडियो को, कमेंट कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहूँ। आपसे इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मुझे इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।
And I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?